Hello students, welcome to the channel Learnerbeegyaan. So आज हम पढ़ेंगे session 4 Publishingblogs, that is web blogs. So coming to the introductory part of the chapter, as you know modern age is said to be the communication age. यहाँ पे आजकल पीपल जो हैं वैरायटी ऑफ वेज में कम्युनिकेट करना चाहते हैं और उसकी रीच जो है एंटायर वर्ल्ड के लिए है। ब्लॉगिंग जो है वो एक मॉडर्न अल्टरनेटिव है डायरी राइटिंग का, आर्टिकल राइटिंग का। ब्लॉग से हम लोग राइट कर सकते हैं अपने टॉपिक्स के बारे में जिसके लिए हम लोग पैशनेट हैं, और हम लोग उन लाइक माइंडेड पीपल को रीच कर सकते हैं अक्रॉस the globe जिनकी मेंटेलिटी या जिनकी चॉइस हमसे मैच करती है। तो ब्लॉग होता क्या है? ब्लॉग एक ऑनलाइन जर्नल होता है जहाँ पे हम अपनी एंट्रीज़ को पोस्ट करते हैं। तो ब्लॉग एक काइंड ऑफ वेबसाइट है। ब्लॉग जो एक शॉर्ट है किसका, वेबलॉग का। डायरी जर्नल है, मैंने आपको बताया है। इसका जो ओनर होता है, जो ब्लॉग लिखता है, उसको हम लोग ब्लॉगर बोलते हैं या ऑथर ऑफ the blog बोलते हैं। जो भी एक्टिविटीज़ हम लोग करते हैं, अपडेट करते हैं, राइट करते हैं ब्लॉग को daily, daily to daily basis, उसको हम लोग बोलते हैं ब्लॉगिंग। ब्लॉगिंग में जो ब्लॉगर होता है वो अपने जो भी सर्टेन टॉपिक्स हैं जो उसकी पसंद है, जो उसकी चॉइस है, चाहे वो उसके पर्सनल एक्सपीरियंसेस हों, उसके थॉट्स हों, हॉबीज़ हो, उसकी जो भी पॉलिटिकल चॉइसेस जो भी हों, वो अपने थॉट्स को वहाँ पे लिखता है। तो जो भी वो अपडेट करता है ब्लॉग्स में, अपने ब्लॉग पे, तो वो होता है ब्लॉग पोस्ट। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ ब्लॉग्स की। ब्लॉग्स जो हैं वो आपके डेली, डेली आपके million upon millions of blogs लिखे जाते हैं। को-, कुछ ब्लॉग्स ऐसे होते हैं जो एक इंडिविजुअल लिखता है, कुछ ब्लॉग्स ऐसे होते हैं जो कंपनीज या ऑर्गेनाइजेशन लिखती हैं वेब पर, कुछ ब्लॉग्स आपके ऐसे भी होते हैं जो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन रखता है, जैसे कि न्यूज़ हो गई, कोई फैक्ट्स एंड फिगर्स हो गए। तो इन्हीं सब कॉमन टाइप ऑफ ब्लॉग्स के बारे में हम बात करेंगे। तो बेसिकली चार तरीके के ब्लॉग्स होते हैं। तो जिसमें से पहला ब्लॉग है आपका पर्सनल ब्लॉग। ये सबसे कॉमन टाइप का ब्लॉग होता है। मैक्सिमम नंबर ऑफ लोग जो हैं इसी, इसी ब्लॉग को यूज़ करते हैं। ये सबसे इंटरनेट की कैटेगरी में सबसे ईजिली, अ, बिलोंग करता है और इसको जो है हम ऑनलाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन डायरी हम लोग लिख सकते हैं, इंटरनेट एक्सेस हो तो हम लोग पर्सनल ब्लॉग अपने लिख सकते हैं। हम कोई भी अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग लिख सकते हैं, जैसे कुछ लोग को डांसिंग पसंद है, कुकिंग पसंद है, कुछ भी फिशिंग पसंद है, कोई भी चीज़ को कलेक्ट करना पसंद है, तो ये सारे आपके पर्सनल ब्लॉग्स में जाते हैं। न्यूज़ एंड व्यूज़ में वो फैक्चुअल स्टोरीज़ एंड न्यूज़ आती हैं जो कि जर्नलिस्ट मेंटेन करके रखते हैं। न्यूज़ एंड टेलीविज़न कंपनीज़ है जैसे कि बीबीसी है, तो इसके जो प्रोफेशनल जर्नलिस्ट होते हैं वो कुछ स्टोरीज़ को पोस्ट करते हैं, जो लेटेस्ट इवेंट्स होते हैं उनको पोस्ट करते हैं। और जो विजिटर्स हैं, लाइक हम लोग हैं, हम लोग आम जनता जो है वो जा कर के अपने थॉट्स को, अपने ओपिनियन को उनके ब्लॉग में लिख सकती, टाइप कर सकती है in the form of comment और एनीथिंग।
कंपनी ब्लॉग्स क्या होते हैं? कंपनी ब्लॉग्स वो ब्लॉग्स होते हैं जहाँ पे कस्टमर या क्लाइंट्स ये जान सकते हैं कि हमारी कंपनी में करेंटली क्या चल रहा है, किस टाइप की चीज़ हमारी कंपनी बना रही है, किस प्रोडक्ट पे काम कर रही है, या कहाँ तक जो एक प्रोजेक्ट बन रहा था उसकी प्रोग्रेस कहाँ तक पहुँची, तो वो सारे हमारे कंपनी ब्लॉग्स होते हैं। एंड माइक्रो ब्लॉग्स जो हैं वो एक नया टाइप का न्यूली ब्लॉग है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है आपका ट्विटर। ट्विटर एक बेस्ट एग्जाम्पल है माइक्रो ब्लॉग का, जहाँ पे आप जो हैं छोटे से छोटे शब्द में अपनी बात को सामने रखते हो। ट्विटर आपको अलाउ करता है कि सिर्फ आप 280 कैरेक्टर, 280 कैरेक्टर्स की ही एंट्री लिख सकते हो और उसी को हम लोग बोलते हैं ट्वीट करना। यहाँ पे जो है आप अपनी कमेंट्री, अपनी लाइफ के इंटरेस्ट को या जो भी है आप उसको लिख सकते हो। अब हम बात करते हैं advantages and disadvantages of the blogs. जैसा आप सभी जानते हो कि जिस चीज़ के फ़ायदे भी हैं उसके नुकसान भी हैं। अब जैसे माइक्रो ब्लॉग्स आपका बहुत ही पॉपुलर टाइप का ब्लॉग है, लेकिन ब्लॉगिंग करते वक्त कुछ डिसएडवांटेजेस भी मिलते हैं। एडवांटेजेस ये है कि ब्लॉग जो है आपको इनेबल करता है कि आप अपने ओन थॉट्स को पब्लिश कर सकें, जो भी आपका इंटरेस्ट है। लेकिन उसका डिसएडवांटेज ये है कि आपने जो है पब्लिश कर दिया तो जो आपने पब्लिश किया ऑल ओवर the internet गया। कभी कभी आप गुस्से में होते हो और आप कुछ ऐसा पब्लिश कर देते हो जो आपको बाद में रिग्रेट फील होता है कि हमने ये क्यों लिख दिया गुस्से में। दूसरा इसका एडवांटेज ये है कि ब्लॉग्स जो हैं वो ईजी होते हैं यूज़ करने के लिए, आपको ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज की ज़रूरत नहीं होती है। डिसएडवांटेज ये है कि कभी-कभी हमारे जो ब्लॉग्स हो जाते हैं वो काफ़ी बायस्ड हो जाते हैं। लाइक अगर हमें डांसिंग पसंद है, सामने वाले को इतना नहीं पसंद है, तो वो उसको फील होगा कि आप बहुत बायस्ड हो, आप सिर्फ अपने इंटरेस्ट के बारे में ही लिखते हो, अपने इंटरेस्ट को ही दिखाते हो। एडवांटेज क्या है, ब्लॉग्स जो हैं ईजिली हम क्विकली अपडेट कर सकते हैं, न्यू पोस्ट डाल सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या है कि ब्लॉग काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होते हैं, क्योंकि आपको अपनी रेगुलर चीज़ों को अपडेट करना पड़ता है, लिखना पड़ता है याद कर करके। एडवांटेज फिर क्या है कि पीपल जो है कमेंट्स कर सकते हैं आपके ब्लॉग में। और डिसएडवांटेज ये है कि कभी-कभी कुछ लोग रूड इनअप्रोप्रिएट कमेंट्स लिख देते हैं आपके ब्लॉग में आकर के, जो कि आपको लो फील करा सकता है। एडवांटेज ये है कि आप जो हैं ब्लॉग्स रीड कर सकते हो अदर पीपल का, जितने भी मिलियंस ऑफ ब्लॉग्स क्योंकि है तो आप किसी का भी रीड आउट कर सकते हो। डिसएडवांटेज ये है कि कभी-कभी कुछ डल ब्लॉग्स भी होते हैं आपके अराउंड, जो कि आपको इफ़ेक्ट भी कर सकते हैं काफ़ी वेज में। क्रिएटिंग अ ब्लॉग, ब्लॉग को लिखना बहुत ही सिंपल है। ब्लॉग जो है वो बहुत सारी ऑनलाइन साइट्स हैं जिन पे आप ब्लॉग क्रिएट कर सकते हो। कुछ पॉप-, पॉपुलर जो आपकी फ्री ब्लॉगिंग साइट्स हैं वो आपका ब्लॉगर है, वर्डप्रेस है, टाइपपैड है, लाइव जर्नल है, ये सारी चीज़ें आपकी पॉपुलर, अ, ब्लॉगिंग साइट्स हैं जो फ्री में अवेलेबल हैं।
तो अभी मैंने जो आपको फ्री बताया, जितनी भी साइट्स हैं उस पर आप जाकर के कभी भी अपना अकाउंट क्रिएट कर करके जो है ब्लॉग लिखना स्टार्ट कर सकते हो। आउट ऑफ these जो है ब्लॉगर एक गूगल की सर्विस है जो आपको अलाउ करती है कि आप क्रिएट कर सकें अपने ब्लॉग्स को फ्री एक जीमेल अकाउंट के साथ। जीमेल अकाउंट होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप ब्लॉग लिख सकते हो। तो आप वेब ब्राउज़र में जाओगे, ब्लॉगर डॉट कॉम पे जाओगे, फिर अपने जीमेल अकाउंट से साइन इन करोगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे sumitaarora से साइन इन है। आप जो है लॉगिन करोगे अपने अकाउंट से, जो भी आपका नाम है। उसके बाद आप क्या करोगे, क्रिएट अ ब्लॉग में जाओगे। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा क्रिएट अ ब्लॉग। इस क्रिएट अ ब्लॉग में जाने के बाद आप क्लिक करोगे न्यू ब्लॉग पे, वहाँ पे न्यू ब्लॉग आएगा। वहाँ पे आप अपना जो भी ब्लॉग है उसका नेम टाइटल डालोगे। जैसे फॉर एग्जांपल आप किसी फूड के बारे में लिखना चाहते हो तो डालोगे कि इटालियन फूड, चाइनीज़ फूड, जो भी है जिस भी टाइप का वो टॉपिक डालोगे आप। फिर उसके बाद जो है आप एक यू आर एल लोगे, जो भी आपका आपके उस ब्लॉग का एक यू आर एल बन जाएगा, क्रिएट हो जाएगा, एक यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, एक साइट बन जाएगी आपकी। एंड then आपका आप जो भी टेम्पलेट है या थीम है, बैकग्राउंड पे आप जो भी यूज़ करना चाहते हो, अगर आप इटालियन फूड है तो आप थीम पे पीछे इटालियन फूड लगा दो, दिखा दो कि हाँ ये इटालियन फूड में आता है, ये सब कुशीन्स हैं, ये सारी चीज़ें आप लगा सकते हो। और कोई भी चीज़ इंटरनेट पे पोस्ट करने से पहले आप ये देख लो कि जो भी आप कंटेंट पोस्ट कर रहे हो तो वो जो है आपके सारे टर्म्स ऑफ सर्विसेज एंड सारी कंटेंट पॉलिसी से मैच कर रहा हो, उसके अंतर्गत आता हो। फिर आप क्रिएट ब्लॉग पे जाओगे, फिर वहाँ पे आप जो है अपने जो भी आपने अगर अगर आप इटालियन फूड के बारे में लिख रहे हो तो वो लिखो कि कहाँ कहाँ पे फेमस है, कौन उसे खाता है, क्या नहीं खाता है, क्या उसके एडवांटेजेस हैं, क्या क्या स्पाइसेस यूज्ड होती हैं उसमें, तो ये सारी चीज़ें आप मेंशन कर सकते हो। तो ऐसे करके आप जो है अपने ब्लॉग को न्यू पोस्ट में जाके न्यू पोस्ट कर सकते हो और जो है उसको आप अपलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे लिख के भी आ रहा है using Blogger as Sumita Arora, क्योंकि sumitaarora के अकाउंट से हो रहा था तो sumitaarora से आएगा। अब हम बात करते हैं creating, editing and deleting blog post. जैसे ही आपने क्रिएट किया उसी तरीके से आप डिलीट भी कर सकते हो, उसको एडिट भी कर सकते हो। तो क्या करना है, अगर क्रिएट करना न्यू पोस्ट, साइन इन करना पड़ेगा ब्लॉगर में, जैसा मैंने आपको बताया। उसके बाद आप क्लिक करोगे न्यू पोस्ट पे, आपको यहाँ पे इमेज में दिख रहा होगा न्यू पोस्ट, आपको नीचे भी दिख रहा है न्यू पोस्ट, इस पे आप क्लिक करोगे एंड इसके बाद जो है आपकी एक न्यू पोस्ट खुल जाएगी। वहाँ पे आप जो है नए टॉपिक के बारे में, आप किसी पॉलिटिकल आप अपने व्यूज़ रख सकते हो, तो उस बारे में आप अपना न्यू पोस्ट क्रिएट कर सकते हो। व्यू ब्लॉग में जा कर के आप देख सकते हो कि किस तरीके से आपका ब्लॉग दिख रहा है। आप एक प्रीव्यू ले सकते हो कि किस तरीके से एक चीज़ लग रही है, एक ब्लूप्रिंट आपको दिख जाएगा कि हम जब इसे अपलोड कर देंगे तो ये किस तरीके से सामने दिखेगा। तो जैसा मैंने अभी आपको बताया, एडिटर विंडो में जा कर के आप ये देख सकते हो कि कैसा आपका एक प्रीव्यू आ रहा है, किस तरीके से आपका ब्लॉग दिख रहा है। तो ये प्रीव्यू, ये पब्लिश है, ठीक है, और ये इसके बगल में प्रीव्यू है। यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हो कि कैसे आपका ब्लॉग दिख रहा है। और जब एक बार डन कर लीजिए एंड then उसके बाद जो है आप पब्लिश क्लिक कर दीजिए तो आपका जो ब्लॉग है वो अपलोड हो जाएगा ऑनलाइन।
अब डिलीट कैसे करते हैं, एडिट कैसे करते हैं, तो ब्लॉग में साइन इन करिए पहले तो अपने अकाउंट से, जीमेल अकाउंट से। उसके बाद क्लिक करिए लेफ़्ट पेन पे, जहाँ पे पोस्ट आपकी आ रही है उस पर आप लेफ़्ट पेन पे क्लिक करिए। वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे लिस्ट आ जाएगी जो भी पोस्ट आपने लिखे हैं, जो भी ब्लॉग्स आपने लिखे हैं। उसके बाद माउस पे डबल क्लिक करके आप उस पोस्ट पे थ्री लिंक्स आपको आएंगी। या तो आप एडिट करना चाहते हो या डिलीट करना चाहते हो या जो भी चीज़ें आप करना चाहते हो। तो उसके बाद आप जो हैं वहाँ पे क्लिक कर दोगे। यहाँ पे आप देख सकते हो एडिट आ रहा है, व्यू आ रहा है, डिलीट आ रहा है, ये नीचे आ रहा है। तो आप जो है एडिट करना चाहो तो एडिट पे क्लिक करो, व्यू या डिलीट जो भी आप करना चाहो आप करो। एंड then उसके बाद आप जो है प्रीव्यू लेकर के उसको पोस्ट डाउन कर दो, आप अपलोड कर दो, पब्लिश कर दो। अब हम बात करते हैं यूजिंग ऑफलाइन ब्लॉग्स एडिटर्स। जो ऑफलाइन ब्लॉग एडिटर्स हैं वो आपको अलाउ करते हैं कि आप ब्लॉग को क्रिएट कर सको बिना इंटरनेट कनेक्शन के। इन अदर वर्ड्स आप ये समझ सकते हैं कि ऑफलाइन एडिटर्स क्या हैं, आपको हेल्प करते हैं क्रिएट, एडिट एंड फॉर्मेट करने के लिए आपके कंटेंट को अपलोड करने के लिए वेबसाइट पे। आप क्रिएट तो कर सकते हो, लेकिन जब आपको अपलोड करना होगा अपने ऑफलाइन ब्लॉग्स को तो उसके लिए आपको इंटरनेट की ज़रूरत पड़ेगी, तब आप इंटरनेट ऑन करके उसे पब्लिश कर सकते हो। तो कुछ पॉपुलर ऑफलाइन ब्लॉग्स एडिटर्स हैं जिनका नाम है Windows Live Writer, blog desk, blog jet. तो ये सारे कुछ पॉपुलर आपके ऑफलाइन ब्लॉग्स हैं। तो इसमें जो है आप ऑफलाइन ब्लॉग में क्या है, आप आराम से जो है बगैर किसी इंटरनेट कनेक्शन के ब्लॉग को लिख सकते हो। उसके लिए हमें क्या है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है वो हमें ये फीचर प्रोवाइड करता है कि हम लोग ऑफलाइन अपने ब्लॉग को एडिट कर सकें। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ओपन करना पड़ेगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। वहाँ पे आपको एक कमांड दिखेगा न्यू नाम का, फाइल में जाके न्यू में जाओगे आप। उसके बाद यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ब्लॉग पोस्ट। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे नीचे क्रिएट का बटन आ जाएगा। क्रिएट का बटन आते ही तो जब आप क्रिएट दबाओगे तो वर्ड जो है वो ओपन करेगा आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स जहाँ पे लिख करके आएगा रजिस्टर ए ब्लॉग अकाउंट। क्यों कभी भी ब्लॉग करने, ब्लॉग लिखने से पहले या करने से पहले आपके पास एक ब्लॉगिंग अकाउंट होना चाहिए। तो रजिस्टर्ड नाउ भी कर सकते हो आप या रजिस्टर्ड लेटर भी कर सकते हो, लेकिन अपलोड इंटरनेट पर अपलोड करने से पहले पहले आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, नहीं तो अगर आपका नाम ही नहीं आएगा कि किस जनता ने या किस आदमी ने अपलोड किया है तो फिर कोई फ़ायदा नहीं उसको लिखने का। तो उसके बाद जो है आपके सामने आएगा, ये आप टाइटल लिख सकते हो, इन्होंने लिखा है will to win, ठीक है। उसके बाद इन्होंने अंदर जो भी कंटेंट इनको पब्लिश करना था ब्लॉग में लिखना तो इन्होंने वो लिखा है। वंस डन, जब आप ये कर लो उसके बाद जो भी टेम्पलेट थीम लगानी वो आप कर लो। उसके बाद आप पब्लिश का बटन क्लिक कर दो। पब्लिश का बटन आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये पब्लिश का बटन है, जब आप लिख लोगे पब्लिश कर दोगे। उसके बाद फिर आपने अगर नहीं उस समय रजिस्टर किया था तो फिर ये आपसे बोलेगा पब्लिश करते टाइम कि आप जो हैं रजिस्टर्ड नहीं हैं, तो आप प्लीज़ पहले अपने आप को रजिस्टर्ड कर लो। तो आप जो अकाउंट बनाओगे, अकाउंट बनाने के लिए आप जब रजिस्टर करोगे तो वो न्यू ब्लॉग अकाउंट है, तो आप क्या हो, ब्लॉगर हो, तो आप ब्लॉगर लिखोगे, अपना यूज़र नेम डालोगे, पासवर्ड डालोगे, ओके बना दोगे, आपका अकाउंट बन जाएगा और तुरंत आपका जो ब्लॉग है वो अपलोड हो जाएगा, पब्लिश हो जाएगा। एंड फिर जब आप पब्लिश कर दोगे तो वो आपको कुछ इस फॉर्म में दिखेगा कि आपका जो ब्लॉग है वो पब्लिश हो चुका है। एंड then आप देख सकते हो कि विल टू विन नाम का पब्लिश हो गया है। डेट भी आ रही कि आपने जून सेवन टू थाउजेंड नाइनटीन को बनाया था। उसके बाद जो है आप पोस्ट कर सकते हो, कमेंट रीड कर सकते हो, जो भी है आप ये सारी चीज़ कर सकते हो। तो thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. And कोई भी क्वेरीज हो तो प्लीज़ बेटा डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है आपकी क्वेरीज रिजॉल्व करने में। Thank you so much. Connected रहिए चैनल से, मैं सारे वीडियोस अपलोड करूँगी class10 के, नाइन्थ के, आईटी के। Thank you so much.